आप में देखे circuit breaker के बारे में आप सभी जानते होंगे कि जो circuit breaker है वह हाय Kirsty circuitsدة को protect करने के काम में आता है अब इस वीडियो में हम circuit breaker के बारे में नहीं जानेंगे circuit breaker के जो टाइप में और सर्किट ब्रेकर के जो function फॉंक्षणिंग है वो हम आगे आने वाले वीडियोगे इस वीडियो में हम देखेंगे किerkut break उसी से …… क्यार कारण होता है और क्यों किसे खتم किया जाता है यह सारा जू फॉंक्षणिंग इस वीडियो में देखेंगे की क्योंकि अगर तो पूरी प्लेलिस्ट में बनाऊंगा इस अधर आने वाले वीडियो Amp प्रेक्टिकल चीज़ें ज्यादा है नहीं इसके अंदर मतलब थेORETICAL rester है तो आपको मैं ज्यादा लिख करके नहीं बताऊंगा और लिए आपको ज्यादा समझाऊंगा तो आपको बहुत अच्छे से बातों को सुनना है ठीक है तो देखिए सर्कीट ब्रेकर किसी भी पावर सिस्टम के अंदर बहुत ही काम का इंस्ट्रूमेंट है प्रोटेक्टि देते हैं सर्कीट ब्रेकर से पहले रिले भी लगता है रिले क्या करता है रिले सेंस करता है फॉल्टिक फॉल्टि सिच्वेशन को और वो सर्कीट ब्रेकर को बताता है कि आपको सर्कीट करना है ठीक है और सर्कीट ब्रेकर उसके बाद सर्कीट को ट्रिप कर देता है तो कि इसी भी power system को बचाने के लिए हमको पहले circuit breaker लगाना होता है हम fuse या switch भी लगा सकते लेकिन high voltage circuits के बात करते हैं तो circuit breaker लगाते हैं अब circuit breaker के अंदर जैसे ही कोई faulty situation होती है जैसे यहां पर कोई faulty current आता है short circuit या overload की वज़े से कोई faulty current आता है तो उसका joint है माल लीजिए यह उसका joint है तो यह जो joint है यह कुछ इस तरीके से हट जाता है यह कुछ इस तरीके से हो जाता है इसके बाद में तो यहां पर एक आर्क डबलब हो जाती है जब यह सरक्ट यहां पर हटता है तो यहां पर एक आर्क डबलब हो जाती है अब आर्क कैसे डबलब होती है यही हमको इस वीडियो में समझना है तो देखिए माल लीजिए कोई सरक्ट कोई इलेक्ट्रोड मैंने आपर बना दी, अब ये इलेक्ट्रोड पहले जॉइंट है, ऐसे जॉइंट है, और अब मैंने इनको हटा दिया, तो अब क्या होगा, कि माल लीजिए कोई शॉर्ट सर्किट करेंट यहां पर आ गया, कोई फॉल्टी करेंट आ गया, बहुत जादा सिस्टम को बचाना है, तो इसलिए पहले वो सर्किट ब्रेकर से गुजरेगा, अब सर्किट ब्रेकर के अंदर हमने जो मूविंग इलेक्ट्रोड लगा रखी है, फिक्स्ट इलेक्ट्रोड भी होती है, मूविंग इलेक्ट्रोड भी होती है, वो हम आगे आने वाले वीड contract जैसे ही हलका सा दूर हुआ तो यहां पर क्या होगा पहले current को पूरा path मिल रहा था जाने के लिए लेकिन अब उसका path कम हो चुका है पहले से कम हो चुका है तो वह जैसे ही path कम होगा तो यहां पर जो है current density जदा बढ़ जाएगी ना जैसे ही माली जी यह जगह है इसको मैं बीच में से तोड़ दूँ या फिर इसको नेरो कर दूँ यहां से पतला कर दूँ तो current density वहाँ पर जादा हो जाएगी बात समझ में आ रहे हैं जैसे हम pipe को पकड़ लेते हैं तो पानी तेजी से जाता है तो यहाँ पर current density जादा हो जा हुआ इसको मैं current density लिख देता हूँ ठीक है उसके बाद current density बढ़ गई फिर उसके बाद क्या होगा कि ही डवलप होगी उसके बाद क्या होगा ही डवलप होने के बाद जैसे ही contact अब दूर हो जाएंगे तो यहाँ पर माल लीजे contact दूर हो गए तो इसके बीच में जो यह मी isolating medium लगा जाता है ना तो air तो होता है यह normally oil भी कई बार लगा दिया जाता है वो हम आगे आने वाले वीडियो में देख लेंगे तो यहाँ पर क्या हुआ अब यह जो एयर है तो इसके कुछ molecules यहाँ पर मौजूद होंगे तो यह जो heat डवलप होई है यहाँ पर अभी इस heat क इसकी वज़े से इसके जो molecule है यह पहल तो randomly इदर उदर घूम रहे होंगे लेकिन इसकी वज़े से इनके electrons जो है वो direction में आ जाएंगे और वो आयोनाइज हो जाएंगे ठीक है तो आयोनाइजेशन का process यहाँ पर हो जाएगा और वहाँ पर ions बन जाएंगे negative positive ions बन जाएंगे वहाँ पर neutral molecule नहीं रह पाएगा तो अब क्या हुआ आयोनाइजेशन हो गया आयोनाइजेशन होने की वज़े से यहाँ पर यह जो है यह भी तरीके के conductor बन जाएंगे ना जैसे negative चार जा गया पॉजिटिव चार जा गया तो एक तरीके से conductor बन जाएगा तो वो जो conducting path यहाँ पर बना है मालीजे air के जो molecule है जो आयोनाइज हो ग current पहले ऐसे flow हो रहा था वह अब आर्क के through flow होता है आप कभी देखेंगे कि दो वायर को दूर करेंगे अचानक से तुम आपर एक आर्क डवल उपो की कुछ seconds के लिए तो वही आर्क यहाँ पर डवलप हो गई और यहाँ पर आर्क डवलप हो चुकी है अब क्या होगा कि इ कैसे बंद किया जाता है या फिर यह आर्क किस किस पर depend करती है वो हमको जानना है तो हम देख सकते हैं कि due to any faulty condition heavy current flows through the circuit breaker contacts ठीक है when the contact begins to separate an arc is developed between them because of high temperature and ionization of particle यह सारी बाते मैंने आपको समझा दी due to this arc the current remains uninterrupted अब जो यह arc develop हुई है तो हमारे जो circuit breaker का काम क्या है कि उस current को बंद कर दे लेकिन वो इस arc की वज़े से महाँ पर बंद नहीं कर पा रहा है ठीक है न वो अभी भी महाँ पर current जा रहा है उस arc के through अब क्या होगा कि वो जो arc है वो किस पर depend कर रही है कि वो जो आर्क का जो resistance है वो जितना जादा होगा तो उतना जल्दी महाँ पर current बंद हो जाएगा न कि जैसे अभी यह जो आर्क आपके develop हुई है इसके अंदर resistance जितना होगा तो यहाँ पर current उतना ही कम हो जाएगा तो जो current है वो resistance के inversely proportional होता है मतलब resistance जितना जादा current उतना कम हमको current कम करना है current बिलकुल बंद करना है इसलिए resistance बढ़ाना है अब resistance किस किस पर depend करेगा वो हम देख लेते हैं length of arc arc की length जितनी जादा बड़ी होगी मतलब अगर मैं दोनों points को दूर कर दूँ तो यह length बड़ी हो जाएगी length बड़ी हो जाएगी तो ज्यादा molecules बीच में होंगे तो ज्यादा molecules बीच में होंगे तो वो lose हो जाएगा उसका connection और यह arc अपने आप यहां से बंद हो जाएगी तो एक तो length of arc पर depend करता ही resistance दूसरा cross section of arc आपको पता है आपको पता है कि r is equals to rho L upon A होता है ठीक है तो A क्या है A है area of cross section तो area of cross section जितना कम होगा resistance उतना ज्यादा होगा और resistance जितना ज्यादा होगा current उतना कम होगा ठीक है तो यहां पर cross section हमको कम करना है degree of ionization degree of ionization भी जितनी कम होगी उतना ज्यादा resistance होगा बात समझ में आ रही है ना कि जितने कम molecules ionized होंगे उतना ही ज्यादा resistance होगा और तो principles of arc extension arc extension अब arc double up हो चुकी है अब उस arc को जल्दी से जल्दी खतम करना है ताकि हमारा circuit protect हो सके तो arc को कैसे extent किया जाए या कैसे उसको खतम किया जाए तो दो principles होते हैं कि या तो आप पहला तो होता है potential difference between context दूसरा होता है ionized particle between context तो potential difference between context माल लीजिए इन दोनों points के बीच का जो PD है जो potential difference है ये एक तो matter कर रहा है उस arc को यहाँ पर रखने के लिए अगर ये potential difference मैं यहाँ पर किसी तरीके से कम कर दूँ तो यह जो arc बनी है यहाँ पर जो arc बनी है वो finish हो जाएगी दूसरी बात कि ionized particle between arc तो इन दो points के बीच में जो ionized particles है अगर मैं इनको ही कम कर दूँ तो यहाँ पर ये जो arc डवलप होई है ये भी डवलप नहीं होगी ठीक है ना दोनों बात clear कर सकते हो आप कि पहला जो principle है वो है potential difference related है कि आपको potential difference से deal करना है इस arc को deal करना है तो दूसरा है ionized particle तो एक तो potential difference जदा हुआ तो arc बन जाएगी potential difference कम होगा तो नहीं बनेगी दूसरा ionized particles जदा होंगे तो जदा देर तक arc रह जाएगी नहीं होंगे तो नहीं होगी तो ये दोनों principle आपको समझने है अब इन दोनों principles के according दो method यहाँ पर बने है जिन से arc को खतम किया जा सकता है तो पहला जो method है वो है high resistance method अब high resistance method हमको समझना है कि क्या होता है और कैसे होता है high resistance method तो जो mean method है वो हमारे current 0 method होता है high resistance method वैसा ही है जैसा मैंने आपको बताया था high resistance method के अंदर क्या किया जाता है कि arc का जो resistance है उसको बढ़ा दिया जाता है तो उसको time के साथ अगर उसको increase करेंगे तो current थोड़ी देर में अपने आप कम हो जाएगा और arc वहाँ पर खतम हो जाएगी बात समझ में आ गई आपको अब उस resistance को कैसे बढ़ाया जाए तो या तो आप उस arc के length को बढ़ा कर दें दोनों wire को दूर ले जाएगी तो आपके length के arc बढ़ जाएगी आर की length बढ़ जाएगी लेकिन यह जो lengthening of arc होता है यह थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि कई बार उस arc को बंद करने के लिए बहुत दूर ले जाना होता है कई meters दूर ले जाना होता है तो ऐसा possible नहीं होता है practically इसलिए high resistance method इतना काम नहीं आता है दूसरा है cooling of arc arc को किसी cooling medium से cool कर दिया जाए तो भी महाँ पर possible है तीसरा reducing cross section of arc किसी किसी तरीके से अगर जो इसका cross section कम कर दूँ यहाँ पर बीच में कुछ ऐसी plate लगा दूँ या कोई ऐसा material यहाँ पर लगा दूँ जिसके अंदर से उस arc को जाना पड़े तो अपने आपी महाँ पर resistance बढ़ जाएगा और वो arc को खतम कर देगा चौता है splitting the arc मानली जैसे arc जा रही है यहाँ पर मैं क खतम करना थोड़ा आसान हो जाता है तो यह चार method जो है यह high resistance method के अंदर आते हैं कि या तो आप arc के length को बढ़ा दे या cross section कम कर दे या फिर उसको cool कर दे या फिर उस arc को अलग-अलग भगों में बाड़ दे दूसरा method होता है low resistance method या फिर current zero method ये वाला जो method है ये सिर्फ और सिर्फ AC circuits के लिए काम में आता है क्यूंकि आप कोई चीज पता होनी चाहिए कि AC circuit के अंदर जो waveform चलती है वो कुछ इस तरीके से चलती है तो current अपने आप ये जो मानली जो faulty current है तो अपने आप एक बार तो zero पर आता ही आता है DC circuit में क्या होता है कि current ऐसे चलता है तो इसके अंदर zero पर लाना मुश्किल है इसलिए high resistance method यूज किया जाता है लेकिन जो हमारा AC circuit है उसके अंदर low resistance method इसलिए यूज किया जाता है या फिर current zero method भी इसको इसलिए बोला जाता है कि current अपने आप एक बार zero पर जरूर आएगा तो उस वहीं पर उसको अगर finish कर दिया जाए तो आपका आगे वाला प्रोसेस तो वैसे ही खतम हो जाएगा और खतम हो जाएगी तो इस method को हम समझते है कि यह method कैसे काम करता है कि इस method को समझने से पहले मैं आपको कुछ important terms बता देता हूँ जो कि आपके लिए ज्यादा पाम की चीज़ है तो पहले ही मैं आपको बताता हूँ आर्क वोल्टेज क्या होता है दिखिए जिस समय आर्क आपके डवलप हो चुकी है तो उस समय जो दोनों तरफ जो potential difference है जो वोल्टेज वहाँ पर बना हुआ है जिसकी वज़े से जो आर्क चल रही है उसी को आर्क वोल्टेज बूल दिया जाता है दूसरा उतर री striking voltage जब आर्क फिनिश होने वाली है जब आर्क मतलब जब आपके current approximate zero हो चुका है अब वो current वापस से अगर बनेगा एक cycle मतलब यह करेंट है इसका यहां पर यह जीरो हो चुका है अगर आपने इसको यहां पर नहीं रोका और यह वापस ऐस अगर वापस बन गया तो उस समय जो वोल्टेज होगा वहां पर उन दोनों के बीच में उसको बोलेंगे री श्रेकिंग वोल्टेज तो यह जो यहां पर current zero हो गय सहे उसके बाद जो वुल्टेज बनता और रिकवरी वुल्टेज होता है मतलब जैसा सिस्टम का वुल्टेज होता है तो आप यहां पर आहें प्रस fear में के यहां पर आप देखिएगा गहर से कि यह वाला मेरे पास waveform है यह वाली तो यह system की voltage है यह मतलब पहले voltage आपका normally चल रहा है अब generally loads कौन से होते हैं inductive loads होते हैं तो inductive loads में क्या होता है कि current lag करता है voltage को ठीक है तो यह आपका voltage है तो जब और यह कौन सा current है यह आपका फॉल्ट आ चुका है तो पहले आपका system voltage नॉर्मल था लेकिन जैसे उसके अंदर fault आया तो वह मैंने डॉट से शो कर रहा है तो आगे आने वाला current voltage कौन सा है अब system जीरो पर पहुंचा तो आपको उस arc voltage को खतम करना है मतलब restriking voltage जो है उसको पनपने से खतम कर देना है तो आपका यह current है यह zero पर ही रुख जाएगा अगर ऐसा नहीं कर पाते हैं आप तो यह जो faulty current है वापस से एक और cycle लेगा और यह जहां पर आएगा फिर आपको वह वाला function करना होगा इस चीज को थोड़ा visually आप सोचिए गया तो आपको समझ में आ जाएगा कि circuit breaker जब काम कर रहा है तो दोनों electrodes दूर हुई उनके बीच में आर्क बनी अब वो जो आर्क है मुझे उसको जल्दी से जल्दी खतम करना है नहीं तो मेरे circuit को नुक्सान पहुंचा सकती है क्योंकि current मेरा रुका नहीं है उस आर्क के आने की वज़े से वो current जा चुका है अब वो दोनों आर्क के बीच का voltage है फिर जैसे ही यह faulty current zero पर आया तो यह यहाँ पर 90 पर है जो आर्क voltage हो 90 पर है inductive load के अंदर voltage lead करता है current को तो 90 degree से lead कर रहा है यह मान लीजे आप approximately 90 degree से lead कर रहा है exactly 90 से नहीं करेगा लेकिन 90 से मान लेते हम तो यहाँ पर यह 90 प potential difference बना रखूं तो यह री striking voltage यहाँ पर कोशिश कर रहा है लेकिन हमको यह striking voltage कम से कम कर देना है तो इसी को कम करने के लिए ही हम वहाँ पर cooling करते हैं lengthening of arc करते हैं इस सारी चीजे करते हैं ताकि री striking voltage कम हो सके dielectric medium हमारा strength हो सके फिर यह striking voltage यहाँ पर finish हो चुका है उसके बाद जो यह voltage है यह वाला यह recovery voltage है यह exactly इसका जैसा ही होता है तो यह सारी चीजे आपको समझ में आ गई अब मैं आपको समझाता हूं low resistance या फिर current zero method क्या होता है तो आप यहाँ देख सकते हैं कि current zero method मैं आपको सम index दोनों contacts के बीच में जो dielectric medium भरा पड़ा है उसकी strength आपको बढ़ानी है मतलब die electric medium कौन सा हो सकता है air भी हो सकता है coil भी हो सकता है ठीक है कुछ भी हो सकता है ताकि जो उसकी across voltage है वो वापस से नहीं बन सके वापस से नहीं बने इसलिए dielectric strength को बढ़ाना है अब dielectric strength कैसे बढ़ा सकते हैं उसको कि जो ionized particle है उनको recombine कर दें और neutral molecule बना दे बात समझ में आई वहाँ पर ionized particle है कुछ positive है कुछ negative है तो अगर उनको वहाँ पर मिला देंगे वापस से तो neutral molecule बन जाएंगे बात समझ में आ गई मतलब high pressure आपको वहाँ पर रखना होगा क्योंकि अगर वहाँ पर ज्यादा pressure रखेंगे ना तो recombine होने की condition ज्यादा होगी recombine होने के chance ज्यादा होगे दूसरा कि वह जो ionized particle है उनको आप खतमी कर दो वहाँ से ले जाओ और दूसरे नए particle वहाँ पर डाल दो तो यह दो तरीके महाँ पर अपना सकते हैं अपन यहाँ पर भी lengthening of आर्क कर सकते हो कि आप उन दोनों के बीच का गयप बढ़ा दें pressure को ज़्यादा कर दें pressure को ज्यादा करने से क्या होगा कि जो मॉलीक्यूल से पास आएंगे और जुन्ने के चांद सुनके ज्यादा रहेंगे तीसरा है cooling आप आप कोलिंग भी कर सकते हो और एक मैंने आपको आर्क के बारे मैंने आपको बताया आर्क का अगर आपको समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है नहीं आया तो मैं इसका जो रेटान मटेरियल है वो मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइट करवा दूँगा आप आपको से पढ़ सकते हो और